सो हेलो गाइस, मेरा नाम है Priyansh, आप लोग देख रहे हो Priyansh Garage. तो भाई अगर आपका बजट तिरालीस लाख से लेकर पचास लाख के बीच में और आप परचेस करना चाहते हो लग्जरी सेडान कार, तो आज इस वीडियो का आज आप पूरा देखिएगा। आज हम लोग कंप्लीट में बात करने वाले हैं Audi A4 के बारे में। तो यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ चेंजेस एंड काफ़ी कुछ कम प्राइस में देखने को मिल जाएगा, because हम लोग आज बात करने वाले हैं प्री ओन्ड कार के बारे में। शुरुआत करते हैं इसके कलर ऑप्शन। तो यहाँ पर आपको Mythos black metallic, Nevera blue metallic, Terra grey metallic and floret silver metallic, और इसी के साथ इसमें आइबिस वाइट, ऐसे पांच कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर एक्स शोरूम प्राइसिंग की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको तिरालीस लाख पचास हज़ार से लेके पचास लाख निन्यानवे हज़ार तक आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाता है। अगर यहाँ पर वेरिएंट्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको premium, premium plus and technology ऐसे तीन वेरिएंट्स ऑफर किए जा रहे हैं। और अभी आप ये इसका प्रीमियम प्लस वेरिएंट देख रहे हैं जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। अगर इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको दो लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है फोर सिलेंडर के साथ। पावर की बात करिए तो यहाँ पर आपको 187 bhp और 320 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। एवरेज की बात करें तो सत्रह तक की माइलेज देखने को मिल जाती है। अगर यहाँ पर की फॉब की बात आती है तो यहाँ पर आपको ऐसी कुछ की देखने को मिल जाने वाली है जिसमें कि लॉक, अनलॉक और बूट खोलने का बटन देखने को मिल जाता है। इसमें काफ़ी बढ़िया फीचर मिलता है, जैसे गाड़ी आप अपनी अनलॉक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऐसी कुछ सारी इसकी हेडलाइट्स ओपन हो जाती हैं जो कि काफ़ी अच्छी लगती है, आपको पार्किंग के टाइम में काफ़ी मदद करने वाला है। जैसे आप अनलॉक करेंगे गाड़ी आपकी बंद हो जाएगी। तो ऐसे कुछ आपको यहाँ पर रिमोट की ऑफर की जा रही है। बढ़ते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर की तरफ, उसके बाद बढ़ेंगे गाड़ी के इंटीरियर में। अगर फ्रंट प्रोफाइल की बात किया तो ऐसे कुछ यहाँ पर आपको काफ़ी आइकॉनिक लुक्स देखने को मिलने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस लगती है देखने में, जो कि आप यहाँ पे सामने से देख सकते हैं। सेंटर में आपको काफ़ी बड़ा सा Audi का लोगो देखने को मिल जाएगा जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी सारा आपको यहाँ पर क्रोम ट्रीटमेंट देखने को मिल जाएगा पूरी ही ग्रिल में, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है देखने में। पूरी यहाँ पर देख सकते हैं दो सेंसर आपको मिल जाते हैं फ्रंट के लिए। गाड़ी के हेडलैम्प्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। इनका थ्रो काफ़ी अच्छा आता है नाइट में, जैसे कि मैंने अभी आपको जला के दिखाया था। नीचे की तरफ आपको एलईडी वॉशर देखने को मिल जाता है। उसी के बगल में आपको टोइंग हुक का हॉर्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्रोम ट्रीटमेंट देखने को मिल जाता है। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको 160 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, because ये गाड़ी की हाइट काफ़ी लो है, तो ख़राब रास्तों में थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम होने वाली है। अगर विंडशील्ड की बात करें तो यहाँ पर आपको इतनी बड़ी सी विंडशील्ड दी जा रही है जिसकी विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी आती है अंदर से। डुअल वाइपर विद वॉशर का शटअप देखने को मिल जाता है। रूफ की बात करें तो यहाँ पर आपको सनरूफ और पीछे की तरफ आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा। काफ़ी एरोडायनेमिक लगती है देखने में और चलती है भाई गाड़ी एकदम चिपक के बिल्कुल। गाड़ी की साइड प्रोफाइल की बात करें तो ऐसी मिलती है आपको यहाँ पर साइड प्रोफाइल, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अलॉय व्हील आपको ब्लैक कलर के देखने को मिल जाते हैं, कैलिपर आपको येलो मिल रहे हैं, जिससे आपकी लुक से काफ़ी इन्हेंस लग रही है देखने में। यहाँ पर अगर टायर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको सत्रह इंच के अलॉय व्हील ऑफर किए जा रहे हैं। सस्पेंशन का आपको इतना कुछ देखने को मिल जाएगा, ऐसे भी लगते हैं इसके अलॉय व्हील। टायर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको दो सौ पच्चीस बाय पचास आर सेवनटीन के टायर देखने को मिलते हैं।
जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। इनकी जो साइड से लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगती है देखने में। बाकी येलो कलर की आपको कैलिपर देखने को मिल जाएगा। गाड़ी के व्हील बेस की बात करें तो यहाँ पर आपको अट्ठाईस सौ उन्नीस एम एम का व्हील बेस देखने को मिल जाएगा, जिससे अंदर की तरफ आपको स्पेस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। बाकी आप इसकी लेंथ भी देख पा रहे हैं, काफ़ी बड़ी है। बढ़ते हैं गाड़ी के ओ आर वी एम्स की तरफ, तो यहाँ पर आपको ऐसे कुछ फेंडर्स देखने को मिल जाएंगे। ओ आर वी एम्स की बात करें तो इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल एंड एडजस्टेबल दोनों का ही ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बाकी टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको देखने को मिल जाएगी एलईडी लाइट्स के जरिए, जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। आप इनको अंदर से फोल्ड अनफोल्ड काफ़ी सारा कंट्रोल कर सकते हैं। बढ़ते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल की तरफ। रियर प्रोफाइल की बात की जाए तो ऐसी कुछ यहाँ पर आपको रियर प्रोफाइल देखने को मिलने वाली है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है देखने में। टेल लैम्प्स की जो डिज़ाइन है वो भी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। अगर शुरुआत करते हैं ऊपर से तो यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा। उसी के नीचे आपको डिफॉगर, Ssk Cars का आपको यहाँ पर स्टिकर देखने को मिल जाता है सेंटर में। Audi का काफ़ी बड़ा सा लोगो आपको यहाँ पर सेंटर में देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। ए फोर की बैजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। उसके बगल में मिलती है आपको थर्टी फाइव टी डी आई की बैजिंग। गाड़ी के टेल लैम्प्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी टेल लैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं, जिनके सेटअप काफ़ी अच्छा है। इनका नाइट में जो लुक है काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। नीचे आपको बैक कैमरे की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको एक दो तीन चार रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं। उसी के नीचे आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे आपको काफ़ी सारा क्रोम ट्रीटमेंट देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आपको दो एग्जॉस्ट ऑफर किए जा रहे हैं। नीचे से अगर बैठ के तो ऐसी लगती है इसकी बॉडी। बाकी फ्रंट और बैक दोनों में ही आपको डिस्क ब्रेक ऑफर किए जा रहे हैं येलो कैलिपर्स के साथ, जिनकी डिज़ाइन काफ़ी अच्छी लगती है देखने में। बाकी इनकी जो साइड प्रोफाइल है येलो एलॉय के साथ भाई साहब एकदम गजब लग रही है। और यहाँ पर आपको Euro N CAP five star safety rating देखने को मिल जाती है, जो कि आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। और ये सिर्फ आपको डी सी टी ट्रांसमिशन में देखने को मिल जाएगा। बढ़ते हैं इसकी बैक सीटिंग तरफ, तो यहाँ पर मिलता है आपको fuel filler cap. Fuel tank capacity की बात करें तो यहाँ पर आपको 54 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी इनफ है और लॉन्ग रूट में काफ़ी मदद करने वाली। यहाँ पर आपको मिलता है डोर हैंडल्स, उसी के नीचे आपको एलईडी लाइट्स मिल जाती है। इसकी वेलकम लाइट्स है जो आपको चारों ही डोर हैंडल पे देखने को मिल जाएगी। करते हैं इनको ऊपर, दिखाते हैं आपको ड्राइवर साइड डोर्स। करते हैं इनको ओपन। डोर ट्रिम की बात कर ली जाए तो ऐसे कुछ यहाँ पर आपको डोर ट्रिम देखने को मिल रहा है। डोर टोन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सन प्रोटेक्टर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ब्लैक फिनिश देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको ट्विटर की प्लेसमेंट, सिल्वर फिनिश में डोर ओपनर। यहाँ पर आपको लेदर फिनिश देखने को मिल जाएगी। उसी के बगल में आपको मिलता है ग्रैब हैंडल्स। यहाँ पर आपको पावर विंडो कंट्रोल, उसके नीचे बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। उसके बगल में स्पीकर की प्लेसमेंट। अंदर स्पेस की बात करें तो इतना कुछ आपको स्पेसेस कैबिन देखने को मिला है। तीन हेडरेस्ट मिल रहे हैं जो कि एडजस्टेबल है, आप इनको आराम से एडजस्ट करते हैं। लेदर की सीट्स आपको ऑफर की जा रही हैं और बीच में आपको आर्मरेस्ट ऑफर किया जा रहा है। बैठते हैं गाड़ी के अंदर, आपको दिखाते हैं गाड़ी का लेग स्पेस। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारा लेग स्पेस देखने को मिल जाएगा। मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच के आसपास है। आर्मरेस्ट भी इसका काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। सेंटर में आपको एसी वेंट्स ऑफर किए जा रहे हैं। साइड में आपको grab handles, LED reading lights.
जिनकी डिज़ाइन काफ़ी अच्छी लग रही है। रूफ में आपको सनरूफ देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। आगे से अगर मैं आपको पूरा डैशबोर्ड दिखाऊँ तो ऐसे लगता है इसका फ्रंट डैशबोर्ड डुअल टोन में देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। अभी एक एक करके आपको मैं सारे फीचर्स बताऊंगा इसकी। निकलते हैं गाड़ी के बाहर, चलते हैं ड्राइवर सेटिंग तरफ, आपको दिखाते हैं ड्राइवर साइड डोर्स एंड अंदर का पूरा इंटीरियर और सारे features one by one cover करते हैं चल के। ड्राइवर साइड डोर्स की बात करिए तो यहाँ पर आपको ऐसे कुछ ड्यूल टोन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ब्लैक एंड क्रीम कलर का। यहाँ पर आपको memory seats, lock unlock, door opener, यहाँ पर आपको लेदर फिनिश देखने को मिल जाएगी, grab handles, O R V M control आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको power window control, child lock, यहाँ पर आपको बॉटल होल्डर, बूट ओपनर, यहाँ पर आपको स्पीकर की प्लेसमेंट। अंदर स्पेस की बात करें तो काफ़ी अच्छा खासा आपको यहाँ पर स्पेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको लेदर की सीट्स ऑफर की जा रही हैं, दो हेडरेस्ट मिल रहे हैं जो कि एडजस्टेबल है। यहाँ पर आपको मिलता है इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल, इसको आप यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं और आगे पीछे भी कर सकते हैं यहाँ से आप आराम से। तो यहाँ पर आपको मेमोरी सीट्स का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। डीसीटी के यहाँ पर आपको दो पेडल्स मिल जाएंगे, सिर्फ इसमें आपको सिर्फ डीसीटी का ही ऑप्शन देखने को मिलता है, कोई और ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको मिलता है हेडलाइट्स, सारे कंट्रोल्स। ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसे को लगता है इसका पूरा डैशबोर्ड एंड इंटीरियर। यहाँ पर आपको मिलता है वेलकम फीचर, जैसे आप अपना डोर ओपन करेंगे यहाँ पर आपको Audi का लोगो देखने को बन के आएगा, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। जैसे आप इस गाड़ी को अनलॉक करेंगे, डोर्स ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको मिलता है वेलकम फीचर, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। करते हैं गाड़ी को स्टार्ट, तो यहाँ पर आपको मिलता है push button start stop button, इसको करते हैं प्रेस, तो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो ऐसा कुछ मिलता है आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। यहाँ पर आपको 300 तक की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है। आरपीएम मीटर आपको यहाँ इधर तरफ देखने को मिल जाएगा, उधर तो मिलता है आपको स्पीडोमीटर। अपनी स्टीयरिंग से आप इसको पूरी एमआईडी को कंट्रोल कर सकते हैं, पूरा आप इसको चेंजेस करते हैं जैसा भी आपको यहाँ पर रखना है। तो काफ़ी स्पोर्टी लगता है देखने में, जो कि यहाँ पे आप देखते हैं भैया पूरा कंट्रोल कर रहे हैं। ये तो हो गए क्लस्टर के बाद। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर शुरू, तो यहाँ पर आपको टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा। बोस का प्रीमियम साउंड सिस्टम मिलता है, 4 speaker, 4 tweeters and 1 amplifier और 1 बेस ट्यूब के साथ। काफ़ी मस्त इनका आउटपुट आता है। अगर इसका आपको आउटपुट देखना है तो आप मेरे Instagram पे जा सकते हैं। यहाँ पर आपको मिलता है वायरलेस चार्जर, जैसे कि अपना फ़ोन आपको निकालेंगे तो यहाँ पर अपना फ़ोन रखेंगे, आपको देखेंगे आपका फ़ोन चार्ज होने लगेगा। तो वायरलेस चार्जर आपको आर्मरेस्ट में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। आप अपना फ़ोन अब यहाँ पे आराम से रख सकते हैं, आपका सिक्योर भी रहेगा फ़ोन। तो यही था कुछ अंदर का पूरा इसका इंटीरियर। कैसा लगा एक बार मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। बाकी आपको काफ़ी सारे यहाँ पर फीचर देखने को मिल जाते हैं। बाकी आप मेरे Instagram पे जाके काफ़ी कुछ वहाँ पर अपडेट देख सकते हैं। अगर आपको मैं लास्ट फीचर दिखाऊं तो ये मिलता है आपको लास्ट फीचर। जैसी गाड़ी आप अपनी लॉक करेंगे तो आपके ओ आर वी एम्स फोल्ड हो जाएंगे और जो आपका विंडो है वो रिक्लाइन हो जाएगी। तो ये फीचर मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है। अगर यहाँ पर वारंटी की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको 2 साल और अनलिमिटेड किलोमीटर तक की वारंटी देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब बात आती है मेन चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की, इसके सेफ्टी फीचर्स की। तो यहाँ पर आपको A B S E B D, central locking, power door lock, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, speed alert, speed sensing, auto door lock, Anchor point for child seat, इसी के साथ आपको छः एयरबैग का भी ऑप्शन देने को मिल जाएगा, बिकॉज इसमें मिलती है आपको Euro NCAP five star safety rating, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब बात कर लेते हैं मेन चीज़ की प्राइसिंग की। तो अभी आप इसका प्रीमियम प्लस वेरिएंट देख रहे हैं। अगर एक्स शोरूम प्राइसिंग की बात करें तो सैंतालीस हज़ार सत्ताईस हज़ार का पड़ जाता है आपको ex showroom. On road Lucknow की बात करें तो आपको पड़ता है चौवन लाख तिरपन हज़ार का ऑन रोड Lucknow. बट ये गाड़ी आपको कम प्राइस में मिल जाएगी। अभी आप अगर Ssk Cars जाएंगे तो वहाँ पर आपको ये गाड़ी 26 लाख रुपए में मिल जाएगी, जो कि प्री ओन्ड कार है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं काफ़ी अमेजिंग लग रही है और कोई भी आपको इसमें प्रॉब्लम नहीं मिलेगी, स्क्रैचलेस कार मिलेगी। बाकी आप जाके पूरी गाड़ी चेक कर सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल पे पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। सब्सक्राइब के साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि जैसे हम लोग नया वीडियो अपलोड करें तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। बाकी Ssk Cars की सारी डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके आप वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपनी गाड़ी परचेज कर सकते हैं। मैं Priyansh आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।